So hey guys, this is cyberishi back here with the new video. और आज की इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम के ट्यूटोरियल्स, जिसके अंदर हम सबसे पहले सीखेंगे पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम को कैसे इंस्टॉल करना है वर्चुअली, या फिर अगर आप चाहते हैं तो उसको परमानेंट भी इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे इसके फीचर्स क्या क्या हैं, कैसे कैसे इसके टूल्स को यूज़ करना है। सो ये एक पूरी की पूरी सीरीज़ आने वाली है पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर। सो सबसे पहले हम लोग एक बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम है क्या और हमें क्यों इसको यूज़ करना चाहिए, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। बेसिकली एक इसकी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन हम लोग इसका यहाँ पे ले लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाता है इसका डेवलपर, जो है यहाँ पे पैरट प्रोजेक्ट टीम। उसके बाद ओएस फैमिली, ये debian बेस्ड है। तो अब जान लेते हैं कि ये रिलीज़ कब हुआ था। तो इसकी इनिशियल रिलीज़ डेट है tenth April and two thousand thirteen, मतलब ये दो हज़ार तेरह के अंदर ये पहले रिलीज़ हुआ था। उसके बाद धीरे धीरे लोग इसके बारे में जानने लगे और अब काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है ये। और ये एक मेड डेस्कटॉप एनवायरनमेंट के साथ आता है। बाकी अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज लेनी है तो ये मैं विकीपीडिया का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप सीधा पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम विकीपीडिया पर जाके देख सकते हैं इसके बारे में पूरी की पूरी डिटेल्स। दूसरा हम लोग आ जाते हैं इसको कि अब डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको अपने एक ब्राउज़र पे जाना है, आपके पीसी में इंटरनेट होना चाहिए और वहाँ आपको डालना है पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम डाउनलोड। तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी और यहाँ हम करेंगे इसको डाउनलोड। तो डाउनलोड करने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन इसके अंदर आ जाते हैं। पहला आ जाता है पैरट सिक्योरिटी, जो कि सारे लोग यही यूज़ करते हैं I think. उसके बाद आ जाता है ये होम और वर्क स्टेशन, और बाकी आ जाता है अदर बिल्ड्स। तो सबसे अच्छा रहेगा हम यहाँ पे सिक्योरिटी के बारे में देखें, और अगर आपको उसके नीचे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेनी है तो ये पढ़ सकते हैं आप। तो हम सिक्योरिटी डाउनलोड करेंगे जब हम यहाँ पे पैरट सिक्योरिटी, तो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन आ जाते हैं। पहला है पैरट सिक्योरिटी, इंटरफेस बता रहा है सबके कैसे कैसे हैं। तो बेसिकली जो मैं यूज़ करता हूँ वो अभी ये वाला है वर्चुअल, क्योंकि मैं इसको वी एम वेयर के अंदर यूज़ करता हूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वाला भी डाउनलोड कर सकते हैं, ये वाला भी कर सकते हैं। बट इसमें एक बेनिफिट ये रहता है कि आप इसको जब यहाँ से सीधा डाउनलोड करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो सीधा का सीधा कोई इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सीधा वी एम वेयर के अंदर ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इंस्टॉल अपने आप ही हो जाएगा, कोई हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। इसलिए वी एम वेयर के लिए अलग से ही बना हुआ है वर्चुअल के लिए। बाकी अगर आप पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ से डाउनलोड करके भी उसको वी एम वेयर के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, और तीनों ही आपको I S O के अंदर मिलेंगे। ये रहा इसका फॉर्मेट I S O में, और ये है O V A open virtualization format. जैसा कि मैंने पहले बताया कि आपको ये इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सीधा का सीधा आपके वी एम वेयर में ये ओपन हो जाएगा। सो, अगर आपको पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम अपने पीसी के अंदर परमानेंट डालना है तो ये वाला डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे बता रहा है live plus installer I S O और वर्चुअल के लिए यहाँ पे। सो मैंने बता दिया मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ, और काफ़ी हैवी फाइल है वैसे तो ये five point seven G B की ये फाइल। सो यहाँ पे हमने देख लिया पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, थोड़ी सी इंट्रोडक्शन हो गया और उसके बाद उसके हमने डाउनलोड करने के तरीके देख लिए। अब आ जाते हैं कि मैं उसको यूज़ कैसे करता हूँ।
सो बेसिकली मैं उसको यहाँ से यूज़ करता हूँ। मेरा ये रहा V M ware work station pro, जो मेरे पास फोर्टीन I think fourteen वाला वर्जन है। सो, मैंने यहाँ पे इसकी एक फ़ाइल बना रखी है पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम, और यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता देता हूँ कि मेमोरी मैंने इसको दे रखी है दो जी बी, प्रोसेसर चार दे रखी, hard disk forty G B, और ज़रूरी नहीं कि आप फोर्टी ले, आपके हिसाब से आप ले सकते हैं। वैसे ट्वेंटी लेके चले तो मिनिमम ट्वेंटी तो आप लेके ही चलिए अगर आप इसको वर्चुअली यूज़ कर रहे हैं। और मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप इसको पहली बार चला रहे हैं तो इसको वर्चुअली ही चलाइए, परमानेंट डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ये C D D V D network adapter यहाँ पे मैंने ब्रिज ले रखा है क्योंकि मैं वाईफाई से इसको कनेक्ट करके चलाता हूँ। और U S B display auto detect ऐसे ही रहने दीजिए। सो मैं यहाँ इसको पावर ऑन कर देता हूँ, और पावर ऑन करने के बाद हम इसको फुल स्क्रीन पर चला लेते हैं। ओके, और एंटर। तो जब तक ये ऑन हो रहा है हम इसके बारे में थोड़ी और बात कर लेते हैं। तो कुछ लोग बोलेंगे कि यार लिनक्स यूज़ करना चाहिए, काली लिनक्स यूज़ करना चाहिए, वो ज़्यादा बेटर है इससे। तो यार देखो, पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो इतना ज़्यादा रिसोर्स हंग्री नहीं है जितना आपका लिनक्स है। और पैरट के अंदर यार अलग फीचर्स हैं, है तो दोनों बेसिकली ऑलमोस्ट सेम है, बट पैरट थोड़ा अलग है यार, ऑब्वियसली वो तो अलग ही होगा, लिनक्स थोड़ा अलग है। और बहुत सारे टूल्स जो हैं उनके अंदर सेम ही है, बट थोड़े थोड़े डिफरेंस हैं इन दोनों के अंदर। और अगर आपका आपके पास एक हाई कॉन्फ़िगरेशन वाला पीसी नहीं है वर्चुअलाइजेशन के लिए, तो आप पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम पे मूव कर सकते हैं, क्योंकि लिनक्स जो है वो ज़्यादा रिसोर्स हंग्री है, वो ज़्यादा आपका रिसोर्स लेगा अगर आप उसको वर्चुअली चलाएंगे, बट पैरट नहीं लेगा। सो ये एक अच्छी बात है पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करने के लिए कि आपके यार ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं लेगा वो। तो ये हमारे सामने ओपन हो चुका है पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम। ये वर्चुअली मैंने चलाया है इसके ऊपर, और जब आप उसको वी एम वेयर वाला ही डाउनलोड करेंगे वहाँ से तो ये ऐसा स्टार्ट हो जाएगा। कोई आपको हार्ड डिस्क वगैरह कुछ ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, सीधा यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। उसको मैं यहाँ पे क्रॉस कर देता हूँ। थोड़ा जो इसका इंटरफेस है वो थोड़ा मैक जैसा है, जैसे मैं अभी यहाँ पे कुछ ओपन करके बताऊँ आपको तो जो क्रॉस करने का आइकन आता है वो यहाँ पे आता है, जैसे जो मैक में आता है और विंडोज़ में हमारा यहाँ पे आता है। तो थोड़ा बहुत ये सिमिलर होगा हल्की फुल्की चीज़ों में मैक के जैसा। और थोड़ा मैं दिखाता हूँ इसका टर्मिनल ऐसे खुलता है, और यहाँ पे अभी ये बता रहा है यूज़र पैरट, अगर हम इसको चेंज भी कर सकते हैं सीडी लगा के। सो ये यहाँ पे अभी होम में आ गया, और सीडी मैंने लगाया रूट, तो ये रूट डायरेक्टरी के अंदर आ गया। सो ये सारी चीज़ें जो भी हैं इसको कैसे यूज़ करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे, एक एक करके सारे ट्यूटोरियल्स मैं इसके अपलोड करने वाला हूँ। और यहाँ पे रही इसके टूल्स की बात, तो एप्लीकेशन में जाके या ये आप देख सकते हैं एक्सेसरीज़ में ये आ रहा है, एजुकेशन में आपको कुछ टूल्स मिल जाएंगे, क्रिप्टोग्राफी में आपको कुछ टूल्स मिल जाएंगे, और उसके बाद यहाँ पे आ जाता है मेन हमारा पैरट और उसके सारे के सारे हैकिंग के लिए जो भी टूल्स यूज़ होते हैं, जो कि बेसिकली हम इसी के बारे में ज़्यादा जानने वाले हैं क्योंकि ये ये चैनल हैकिंग के ऊपर ही बेस्ड है। सो, यही था आज की इस वीडियो में, पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, क्यों उसे यूज़ करना चाहिए, कैसे यूज़ करना चाहिए, वो हम आगे वाली वीडियो में देखेंगे। सो, अगर आपको पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम के ट्यूटोरियल्स पूरे देखने हैं तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे देखा कि पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम के इतने ज़्यादा ट्यूटोरियल्स नहीं है और एक दो ही हैं। सो, मैंने सोचा कि पूरा अच्छा खासा ट्यूटोरियल बनाया जाए कि स्टेप बाय स्टेप बताया जाए क्या क्या करना है, हम सारे देखेंगे ऑलमोस्ट जो हम कर पाएँ। सो, ख़त्म करते हैं इस वीडियो को यहीं पर। जब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें, स्टे ट्यून्ड।